दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहां क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना ना भूलें जिससे के आप हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सपा सकें दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले काफी समय से कोरोना वाइरस के चलते दुनिया भर में हरकम मचा हुआ है जिस कारण पूरी दुनिया में लॉकडाउन हो चुका है इस वाइरस के संक्रमन के सबसे अधिक मामले चीन, इटली, एरान और कोरिया में सामने आए हैं दुनिया भर के वेग्यानिक इस पर दिन रात रिसर्च कर रहे हैं आज की हमारी वीडियो कोरोना वाइरस पर ही आधारित है करोना वाइरस का पहला मामला, पीते साल दिसंबर में चीन के वोहान में सामने आया था जिसके बाद से ये वाइरस धीरे धीरे दुनिया के 168 देशों में फैल चुका है इसे लेकर दुनिया भर में सरकारें अपने नागरिकों को सतर कर रही है और इस वाइरस के संक्रमन से बचने के लिए जानकारी सांजा कर रही है दुनिया भर में करोना वाइरस से अब तक 42,000 से भी अधिक लोगों की मौत हो चुकी है साथ ही संक्रमन के मामले भी बढ़कर 8,57,000 के पार पहुँच गए है हमारे देश भारत में करोना वाइरस संक्रमन के 1500 से भी अधिक मामले सामने आये है और अब तक 40 से 50 लोगों की मौत हो चुकी है करोना वाइरस और ना पहले इसके लिए पूरे देश में 21 दिनों का लॉक डाउन चारी किया गया है करोना वाइरस से मरने वालों की संख्या को देखा जाए तो ये बेहत कम है हाला कि इन आंक्रों पर पूरी तरह भरोसा नहीं किया जा सकता लेकिन आंक्रों की माने तो संक्रमन होने पर डेथ रेट केवल 1-2 फीसदी हो सकती है फिल हाल कई देशों में इसे संक्रमन लाखों लोगों का इलाज चल रहा है और मरने वालों का आंक्रा भी बढ़ता जा रहा है दुनिया भर के 56,000 संक्रमन लोगों के बारे में एकठी की गई जानकारी के अनुसार WHO का अधियन ये बताता है कि 6 फीसदी लोग इस वाइरस के कारण गंभीर रूप से बिमार हुए हैं जिनमें फेपड़े फेल होना, सेप्टिक शॉक, औरगन फेल होना और मौत का जोखिम था 14 फीसदी लोगों में संक्रमन के गंभीर लक्षन देखे गए इनमें सांस लेने में दिक्कत और जल्दी जल्दी सांस लेने जैसी समस्या हुई 80 फीसदी लोगों में संक्रमन के मामूली लक्षन देखे गए हैं जैसे बुखार और खासी कईयों में इसके कारण निमोनिया भी देखा गया है इनसान के शरीर में पहुँचने के बाद कोरोना वाइरस उसके फेपनों में संक्रमन करता है इस कारण सबसे पहले उसे बुखार उसके बाद सूखी खासी आती है बाद में सांस लेने में समस्या हो सकती है इसके लक्षन दिखने में औसतन पांच दिन लगते हैं हाला कि वग्यानिकों का कहना है कि कुछ लोगों में इसके लक्षन बहुत बाद में भी देखने को मिल सकते हैं WHO के अनुसार वाइरस के शरीर में पहुँचने और लक्षन दिखने के बीच 14 दिनों तक का समय हो सकता है हाला कि कुछ शोद करता ये मानते हैं कि ये समय 24 दिनों तक का भी हो सकता है कोरोना वाइरस उन लोगों के शरीर में अधिक फैलता है जिन में इसके संक्रमन के लक्षन दिखाई देते हैं लेकिन कई जानकार मानते हैं कि इनसान को बेमार करने से पहले भी ये वाइरस फैल सकता है बिमारी के शुरुआती लक्षन सर्दी और जुकाम जैसे ही होते हैं जिससे कोई आसानी से ब्रहमित हो सकता है अब हम आपको बताते हैं कि कोरोना वाइरस के संक्रमन से बचने के लिए क्या क्या किया जा सकता है कोरोना वाइरस याने COVID-19 से बचने के लिए आप नियमित रूप से अपने हाथ साबुन और पानी से अच्छे से धुएं जब कोरोना वाइरस से संक्रमित कोई व्यक्ति खासता या छीता है तो उसके धूक के बेहत बारी कण हवा में फैल जाते हैं इन कणों में कोरोना वाइरस के विशानू होते हैं संक्रमित व्यक्ति के नस्दी जाने पर ये वाइरल कण सांस के रास्ते आपके शरीर में प्रवेश कर सकते हैं अगर आप किसी ऐसी जगा को चूते हैं जहां ये कण किरे हैं और फिर उसके बाद उसी हाथ से अपनी आख, नाख या मूँ को चूते हैं तो ये कण आपके शरीर में पहुँचते हैं ऐसे में खासते और चींकते वक्त टिशू का इस्तिमाल करना, बिना हाद धोये अपने चेहरे को ना चूना और संक्रमित व्यक्ती के संपर्ग में आने से बचना, इस वाइरस को पहलने से टूपने के लिए बेहत महत्व पूर्ण है चिकित्सा विशेशगों के अनुसार फेस मास्क इसे ज़्यादा सुरक्षा नहीं करते कई जगा इस तरह के दावे भी किये जा रहे हैं कि गर्मी की मदद से कोरोना वाइरस को खतम किया जा सकता है तो वहीं पानी को गर्म करके पीने की सलाथ दी जा रही है यहां तक के नहाने के लिए भी गर्म पानी के इस्तमाल की बात की जा रही है बीटे कई दिनों से सोशल मीडिया पर इस तरह के दावों की भरमार है एक पोस्ट जिसे कई देशों में हजारों लोगों ने शेयर किया है उसमें दावा किया गया है कि करम पानी पीने और सूरज की रोशनी में रहने से इस वाइरस को मारा जा सकता है तो ऐसे में ठंडी चीज़ें जैसे की आईसक्रीम्स और कोल्डरिंग से परहिस करने की सला भी दी गई है कोरोना वाइरस संग्रमन्ट के कारण पूरों और अस्थमा यानि सांस की तकलीव से पीडिक लोग डाइबिटिक और दिल की बिमारी जैसे परिशानियों का सामना करने वाले लोग गंभीर रूप से बैमार हो सकते है कोरोना वाइरस का इलाज इस बात पर अधारित होता है कि मरीज के शरीर को सांस लेने में मदद की जाए और शरीर की रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाया जाए ताके व्यक्ति का शरीर खुद वाइरस से लड़ने में सक्षम हो जाए कोरोना वाइरस की वैक्सिन बनाने का काम अभी भी चल रहा है अगर आप किसी संक्रमित व्यक्ति के संबर्क में आते हैं तो आपको कुछ दिनों के लिए खुद को दूसरों से दूर रहना पड़ेगा पबलिक हेल्थ इंग्लेंड ने ये कहा है कि जिनें लगता है कि वैस संक्रमित हैं वो डॉक्टर, फार्मेसी या अस्पदाल जाने से बचें और अपने अलाके में मौझूद किसी हेल्थ स्पेशलिस्ट से फोन पर या आउनलाइन जानकारी लें जो लोग दूसरे देशों की यात्रा करके वापस लोटे हैं उन्हें सला दी गई है कि वैक कुछ दिनों के लिए खुद को दूसरों से अलग कर ले इस वाइरस से बचने के लिए दुनिया भर के देशों ने अपने अपने स्कूल कॉलेज बन करने जैसी कदम उठाए है संग्रमन के लक्षन दिखने पर व्यक्ति को अपने स्थानी डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए जो लोग बीते दिनों करोना वाइरस संग्रमित व्यक्ति के संपर्क में आए हैं उनकी जाच की जाएगी अस्पताल पहुँचने वाले सभी मरीज जिनमें सर्दी सुगाम और सांस लेने में तकलीफ के लक्षन है डॉक्टर उनका परिक्षन करेंगे परिक्षन के नतीजे आने तक आपको इंतजार करने और दूसरों से खुद को दूर रखने के लिए कहा जाएगा रोज दुनिया भर में करोना वाइरस के सैंक्रो मामले सामने आ रहे हैं लेकिन ये भी माना जा रहा है कि अब भी कई मामले हेल्थ एजेंसी की नजर से बच चुके हैं दोस्तों आप डिस्क्रिप्शन में दी गई वेबसाइट worldometer.com पर जाकर चेक कर सकते हैं कि दुनिया भर के हर एक देश में करोना वाइरस के कितने केसिस दर्ज हुए हैं कितनों की मौत हुई हैं और कितनों की जाने बची हैं आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर मुझे फॉलो कर सकते हैं जहां पर आप मुझे परसनली मैसिज भी कर सकते हैं आप अपने विचार हमें कॉमेंट्स के माधियम से जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेर जरूर करें हम जल्द ही आप से अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे तब तक के लिए इजास्त दीजिए